रेड्मी के फॉर्टी एस हां गाइस यहां पर रेड्मी अपना मदब यहां पर एग निया स्मार्टफोन चाहिना के लांच कर दिया है और इसनों हम बात करने वाले हैं इसके इंडिया लांच के बारे में किस नाम के साथ आख सकता है और क्या प्राइज होगी क्या अब बात करेंगी प्राइस लॉंजट के बारे में तो सबस्क्राइब दिखने में नहीं फोन बहुत बड़ीया लुक के साथ इस बार यहां पर रेड्मी ने लांच किया है जो मुझे बहुत बड़ीया लगा फोन का डिसाइन और अगर आपने फोटो भी देखो लिख दो बहुत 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 दा प्र्मीम फितर दाहरु है दिसमा बात करे था है लाते बब्रह कोई दीम्제를 देघारी है तो मेरे साथ से वहां बैको कोई प्रॉब्लम नहीं मिलने वाली चेलि चिफसड में आ जाते है तुरू है आपको Snapdragon 870G वाला चिफसड देखने मिल जाता है performance के मामने में भी बढ़िया है इसमें भी आपको कोई problem नहीं मिलने वाली है तो मेरे साब से हाँ definitely performance भी इस phone की बहुत ज़्यादा अच्छा है चलिए cameras में आ जाता हूँ तो main camera आपको 48 megapixel का मिलेगा और तेरा आपको 8 megapixel का ultra wide इन दो microns देखने मिल जाता है तो triple camera रहे में मिल जाएगा selfie बात करेता हूँ तो 20 megapixel की selfie मिल जाएगी center punch hole के साथ तो वो भी मेरे साब से अपके लिए अच्छा काम हो जाने वाला है तो on papers cameras तो बहुत अच्छा लग रहे है let's see quality कैसी होती है battery मा आ जाता हूँ आपको जो साड़े 400 की बैटिक दी जा रही है प्लस टाइफ सी आप 67 वोट की फास चारिक दी मिल जाती जो में सबसे पसली बहुत अच्छी बात लगी मुझे और कहा जा रहा है box में charger मिलेगा यह बहुत बढ़ी बात है यार देखी जब फास चैरिक सोने ना तो हम यह भी confirm कर लें कि क्या charger box में होगा की नहीं अब इंडिया का तो मुझे नहीं बाता बट वहां पर तो box में आया है तो हां इंडिया में आ जाए तो अच्छा है यार बना भी तो बहुत सारी कंपनी चार्जर से box अलग कर रही है तो यह मुझे अच्छा नहीं लग रहा है यह बात कर लेता हूं android 12 और बॉक्स होगा य इंडिया में तो साड़े 21,000 रुपे करीब होता है और साड़े 21,000 रुपे में आपको Snapdragon 870G, Super AMOLED डिस्पले, 48 पिक्सल कामरा, 67 फास चारिंग और मेरे साब से इतनी अच्छी चीज ने मिल रहे ही ते कम प्राइस में बट इंडिया में इतने कम प्राइस के साथ नहीं आए बट रेड्मी सीरिस के नाम से नहीं हो सकता है, Poco F4 करके आजाए तो अगर आप लों इंताब कर रहे हो इस फोन के लिए तो मेरे साब से बहुत अच्छा स्मार्पोन है और बहुत बढ़ी है प्राइस के साथ होने वाला है, तो अगर आप लों इंताब कर रहे हो ना तो मे 11X के साथ भी किया था, तो गेमर्स के लिए तो वहाँ पर कोई प्रॉब्रम नहीं होने वाली है, बैटरी में भी साड़े चामेश इनफ है मेरे साब से, N67 Mode दे की फास्ट चैरिंग ही बहुत दद ददी गई है, तो उसमें मेरे साब से आप लोग को लिए बहुत दद बढ बनाने के लिए, और कल का OnePlus 10 Pro का वाला वीडियो नहीं देखा है, तो वो भी जब से देख ले ना, हमने उसके पर वीडियो बनाया हुआ था, और A53 भी आ रहा है इंडिया के लिए उसके वीडियो बनाएंगे, तो वो भी बेट करो उसके लिए and comment करके बता सकते हो, आप लो इस दारुपे के उपर मतब 27-28 गरुपे में जा सकता है, तो बताते में comment करके कैसा लगा वीडियो और इस पर बस दिना रखता हूँ, टेल लें थाएंगे फॉचिंग इस वीडियो